Hello everyone, thanks for watching me again. Kritika here. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज के इस ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं आफ्टरनून से। तो अभी दोपहर के लगभग दो बज रहे हैं और ये जो ब्लॉग है ये surat का है। तो surat शहर आप सब देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है और काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर भीड़ भाड़ जैसा मुझे कुछ नहीं लगा और जब मैं आई थी तब भी मुझे ये बहुत अच्छा लगा और यहाँ के रोड वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे थे एंड लुक वाइज मुझे बहुत बहुत पसंद आया। जैसे कि दिल्ली वगैरह भी हम सब जाते हैं मगर वहाँ पर जैसे कि बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है, तो यहाँ पर बहुत एकदम से साफ़ सुथरा बहुत अच्छा लगा। और अभी हम लोग जैसे कि आपने लास्ट व्लॉग में देखा कि मैंने वेडिंग के वीडियो आपके साथ शेयर किए थे, तो होटल से चेकआउट करने के बाद सबसे फर्स्ट तो मैं स्टेशन गई थी, तो जहाँ पर लॉकर रूम होता है वहाँ हम लोगों ने मेरा सामान जो है सारा वहीं जमा करके और फिर हम लोगों ने एक ऑटो किया और वहाँ से हम लोग निकल लिए हैं बीच के लिए। और एक्चुअली हम जैसे न्यू सिटी है तो ज़्यादा कुछ आइडिया था नहीं और हमें ये वापस फिर से उल्टा जाना पड़ रहा है। तो अभी जब यहाँ से गुजर रहे थे तब हम लोग बोल रहे थे कि अभी यहीं से तो गए थे, यहीं से तो गए थे, तो वापस हम स्टेशन से ये बीच जो है तेरह किलोमीटर लगभग है और होटल हमारा पाँच किलोमीटर बीच में ही था। वहाँ होटल से बीच जो है पाँच किलोमीटर ही था और फिर हम लोग वापस से उतना ही वापस जा रहे हैं। और जैसे सब लोगों ने बताया कि यहाँ पर बीच है, तो फर्स्ट टाइम बीच देखने गए थे यहाँ पर। वैसे तो घूमा हुआ है ऑलरेडी गोवा का बीच वगैरह सब, लेकिन आ, surat आए हैं तो बच्चों को जैसे पता लग गया तो थोड़ी उनमें एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा हो गई थी कि बीच चलेंगे, बीच चलेंगे, बीच पे एंजॉय करेंगे। बट यहाँ पर मुझे इतना ज़्यादा कुछ खास नहीं लगा, आपको बता दूँ। जिन लोगों ने जैसे समुद्र कभी ना देखा हो तो आप देखने जा सकते हैं। तो यहाँ से इस तरीके से हम लोग यहाँ से अभी पहुँच ही रहे हैं। काफ़ी लंबा रास्ता है, यहाँ से ऐसे लगने लगता है कि आ गया है, मगर अभी बहुत दूरी है। जो लोग पैदल जाने की सोचते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा लंबा पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर मुझे बहुत सारे लोग ऐसे मिले जो पैदल जा रहे थे, क्योंकि यहाँ से ही शॉप वगैरह स्टार्ट हो गई थी। बट यहाँ से भी बहुत ज़्यादा दूरी है। तो अभी मैं आपको कंप्लीट वीडियो दिखाऊंगी। जैसे दूरी तो जो मैंने तय की है वो तो आपको बता ही दी है, बट देखिए अभी यहाँ पर कितना फिर से रोड वाला एरिया स्टार्ट हो गया है। और जो सामने आपको दिख रहा है ना, मतलब बीच आ ही गया है, बस वहाँ से हम लोगों ने यू टर्न लेके और फिर अभी काफ़ी ज़्यादा लंबा है। पैदल चलेंगे तो मतलब बहुत मुश्किल है यहाँ से। और यहीं पर हमें ऑटो ने छोड़ दिया और इसके बाद फिर हम लोग यहाँ से निकल लिए हैं पैदल। तो बस यहाँ से दो तीन मिनट का ही रास्ता है, बहुत ज़्यादा दूरी नहीं है। तो काफ़ी सारे लोग यहाँ पर आ जा रहे थे। तो एक एक्साइटमेंट थी कि सूरत आए हैं तो सूरत का भी बीच देख लें। बट मुझे ऑनेस्टली बताऊँ, मुझे नहीं ऐसे कुछ ख़ास लगा। मैंने यूट्यूब पर काफ़ी सारे वीडियो का रिव्यू किया था कि हाँ मतलब बीच अच्छा है, देखने लायक है, जाना चाहिए, बट ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पर आगे, यहाँ से गुजर के बस थोड़ा सा आगे चलते हैं लहरों के पास। तो यहाँ पर कैमल्स वगैरह हैं, कुछ बच्चों के झूले वगैरह हैं, कुछ स्टॉल्स भी लगे हुए हैं। और यहाँ से हम लोग बस देखते दाखते आगे की तरफ़ चलते चले जा रहे हैं। तो समुद्र दिखना स्टार्ट हो गया है और बस इस तरीके से बहुत ही सिंपल सा था। और आपको बता दूँ, यहाँ के जो बीच है, यहाँ का जो पानी है एकदम काला था और साथ ही यहाँ से एयरपोर्ट बिल्कुल पास में है तो फ़्लाइट काफ़ी नीचे से ही गुजर रही थी और कुछ लोग पानी के अंदर बहुत एंजॉय कर रहे थे। तो ये एकदम से लहरें वगैरह आ रही थी, मगर ऐसी इच्छा नहीं हुई कि अंदर जाके खड़े हो जाएँ। और ये बच्चों ने स्टडी के साथ एक पिक क्लिक कराई है, इसके भी यहाँ पर पैसे थे। और काव्या का बहुत ज़्यादा मन था कि पानी के अंदर खड़े होना है, खड़े होना है। तो बस काव्या थोड़ा सा पाँच दस मिनट के लिए मैं और काव्या
चलो बैठो। फ़ोटो और खींच लो इनकी आप।
नहीं नहीं नहीं।
नहीं नहीं मैं नहीं बैठूँगी।
नहीं नहीं भैया ठीक है। बच्चों घुमा लाओ। काव्या कैसे पकड़ना?
ये।
जाओ चलिए सब जाओ।
आओ आप भी सब।
आगे जाओ आगे।
यहाँ पर आए हैं तो करने के लिए कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। मतलब बीच इस टाइप का नहीं है कि आप बीच के अंदर जाके पानी को एंजॉय करें। तो बस बाहर से दूर से ही देख सकते हैं कि हाँ हम बीच पर आए हैं। और कुछ करने के लिए नहीं था तो फिर कुछ नहीं था, कैमल की सवारी थी तो सोचा क्यों ना बच्चों को बस इसी से ही थोड़ा सा बहला दिया जाए, क्योंकि बच्चों का एकदम से मूड एकदम ख़राब हो गया था कि बस इतनी दूर आए, एक तो बहुत दूर पड़ा हमें आने के लिए, टाइम भी बहुत लगा और हमने और भी जो प्रोग्राम डिसाइड किए थे वो सारे प्रोग्राम हमें छोड़ने पड़े कि इन्होंने बोला कि बीच ज़्यादा दूर है तो पहले बीच चलते हैं, फिर उसके बाद में और भी जो हमने शेड्यूल बनाया था कि उसके हिसाब से चलेंगे। तो इन लोगों ने बस एंजॉय कर लिया है इसको और बच्चे हैं बस थोड़ा सा याद रखेंगे कि हाँ हम कभी कैमल पर बैठे थे तो यहाँ से ये लोग घूम फिर के आ गए हैं। काफ़ी लंबा राउंड लगवाया था और काव्या का यहाँ पर शूज़ फंस गया था। ये थोड़ी छोटी भी है जैसे तो नहीं उतर पा रही थी तो अभी ये देखना बस आराम से उतर जाएगी। और थर्टी रुपी पर पर्सन था, कुछ कॉस्टली नहीं था। और ये यहाँ पर एक गणेश जी का मंदिर है। और मुझे बाद में टैक्सी वाले ने बताया है कि कभी भी इस एरिया में घूमने ना जाएँ जो मंदिर के पास वाला है, क्योंकि पानी जो है यहाँ पर लोगों को घेर लेता है। इंजॉय इंजॉय में हम लोग खड़े रहते हैं, पता नहीं चलता है। वैसे मुझे ये पत्थर सारे गीले दिख रहे थे तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था। हमने सोचा कि शायद रात के टाइम इधर को शाम के बाद पानी बढ़ जाता होगा, तो ऑटो वाले ने बताया था कि यहाँ पर ना घूमें, जिससे कि पानी घेर लेता है, फिर निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो पत्थरों पे चढ़ के ऊपर जाना बहुत मुश्किल तो हो रहा था, बट क्या करें, हम लोगों को ऊपर ही चढ़ना था। और ऊपर आके यहाँ से नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा था और हवा तो बहुत ही अच्छी वाली चल रही थी, एकदम मस्त वाली, बहुत अच्छा लगा। ऊपर खड़े होने के बाद धूप तो तेज़ थी, लेकिन धूप के साथ जो पानी से ठंडक वाली हवा आ रही थी वो बहुत अच्छी लग रही थी। और पूरा राउंड शेप में इस तरीके से बहुत बहुत अच्छा लग रहा था। इतना नीचे से मतलब नहीं अच्छा लग रहा था। और हम लोग बस एक डेढ़ घंटा ही रुके होंगे बीच पे और फिर वहाँ से निकल लिए हैं वापसी के लिए। तो हम लोगों ने थोड़ा ऑटो वालों से ही पूछ लिया था कि यहाँ पर क्या क्या है, तो उन्होंने बोला था कि टेम्पल्स वगैरह हैं, मॉल वगैरह हैं। तो मंदिर जाने का विचार था, लेकिन मंदिर के लिए हमें अभी और आगे जाना पड़ेगा। तो बच्चों का था कि चलो मॉल ही घूम लेते हैं, तो हम लोग यहाँ पर एक मॉल में आ गए हैं। आपको बता दूँ थक इतना गए थे कि सबसे पहले एंट्री करते ही थोड़ी देर हम लोग बैठे, फिर लगने लगा कि कोई कहेगा कि बैठने ही आए हैं, तो फिर हम लोगों ने फिर घूमना फिरना थोड़ा स्टार्ट किया। हम लोगों ने एक एक आइसक्रीम खाई और फिर यहाँ से हम लोगों ने घूमना शुरू किया। और इसी मॉल से मैंने थोड़ी सी शॉपिंग भी की, बट मैं शॉपिंग में इतना ज़्यादा बिज़ी हो चुकी थी कि मैंने कोई क्लिप नहीं ली। <laughs> और शॉपिंग करने के बाद फिर हम लोग यहाँ से फिर एक और दूसरे मॉल में गए, जहाँ पर हमने एक मूवी भी इंजॉय की। तो यहाँ पर सारे फ्लोर हमने घूमे, सारी शॉप के बाहर से निकल के भी देखा, मतलब जो समझ में आ रहा था उसके अंदर जा रहे थे। और इसके बाद हमने काफ़ी देर यहाँ पर रेस्ट किया और काव्या की इसी टाइम पर थोड़ी सी तबीयत भी ख़राब हो गई, उसको फीवर वगैरह हो गया था क्योंकि वेदर की चेंजिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी। यहाँ पे एकदम एसी वेसी चल रहे थे और कहाँ हम लोग एकदम ठंडक में थे। और यहाँ पर हमने अपने लिए थोड़ा सा फूड ऑर्डर किया, पर बच्चों ने शायद पिज़्ज़ा लिया था और हम लोगों ने बर्गर खाया था, साथ में कोल्ड ड्रिंक ली थी हम लोगों के लिए। और काव्या नहीं पिएगी क्योंकि उसको हल्का सा फीवर हो रहा है। और उसके बाद फिर अभी खा पी के निकले थे यहाँ से, फिर हमने मेडिसिन वगैरह उसको दिलवाई। और आपको बताऊँ कि जैसे ना पूरा दिन हो गया तो थोड़ी सी थकान सी हो रही थी और हल्की सी भूख लग रही थी। और इसके बाद फिर मैंने शॉपिंग की, वो क्लिप यहाँ पर मिस हो चुकी है। और शॉपिंग करते करते मैंने इतनी ज़्यादा देर लगा दी थी एक शॉप पे कि फिर वहाँ से हम लोग भागते भागते दूसरे मॉल पहुँचे।
और कार्तिक का बहुत है, ये बहुत निगरानी रखता है कि ये चीज़, क्योंकि वहाँ पे चार पाँच सिनेमा थे आसपास, आमने सामने थिएटर थे, तो इसको वहाँ पे जाना था। तो यहाँ पे बस एक जगह आके हमने मूवी देखी और ये कौन से उसमें आए थे मुझे ध्यान नहीं है ठीक से, और टाइम बहुत ज़्यादा था तो फिर इन्होंने डिसाइड किया कि एक मूवी देख लेते हैं जो भी शो चल रहा होगा। तो ये यहाँ पर हम लोगों ने एक मूवी इंजॉय की, किस किस ने देखी हुई है प्लीज़ ज़रूर मूवी ख़त्म होने के बाद हमारा टाइम पास काफ़ी अच्छे से हो गया। वैसे तो बहुत लॉन्ग टाइम से हमने कोई मूवी नहीं देखी है और इसके बाद फिर हम लोग निकल लिए थे। तो शायद यहाँ पर डोमिनोज़ था और यहाँ पर बच्चों ने अपने लिए हैप्पी मील एंड इसके साथ कार्तिक ने चीज़ी कुछ फ्राइज़ वगैरह थे एंड इसके साथ कोल्ड कॉफ़ी वगैरह ऑर्डर की थी। एंड फिर वहाँ से हम लोग निकल लिए हैं और रात में तो सूरत और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। तो बस यहाँ से बहुत मतलब अच्छा लगा, घूम फिर के मज़ा आया। कहीं हम नई सिटी में आते हैं तो अच्छा तो वैसे ही लगता है। और भी बहुत चीज़ें थी घूमने के लिए, बट इसके बाद हमारे पास टाइम नहीं बचा था। मुझे यहाँ के मार्केटिंग से थोड़े मार्केटिंग करनी थी, मार्केट जाके वो नहीं हो पाई। एंड दुर्गा मंदिर एक बताया था मुझे, स्टेशन से तीन किलोमीटर है, मैं वो भी नहीं जा पाई क्योंकि अब हमारी ट्रेन का टाइम लगभग होने के लिए है। तो डेढ़ घंटे का समय बचा था और अब तो एक ही घंटे का बचा है। तो स्टेशन के पास में ही एक रेस्टोरेंट टाइप का था, तो वहाँ पर मैंने मेरे लिए पाव भाजी ऑर्डर किया एंड इन्होंने अपने लिए फ्राइड राइस लिए। तो बस हम लोग खा पी के पहुँच गए ट्रेन।